सो हेलो एवरीवन तो आज का जो AIRFORCE का पेपर है चौदह सितंबर का मॉर्निंग शिफ्ट का वो पेपर हो चुका है। और बहुत लोगों के ईमेल्स मेरे पास आए और आपको भी सुनने को मिला होगा कि जो पेपर है वो आजकल लीक हो गया है। मतलब पहले लीक हो चुका था और कहाँ पर लीक हुआ है और कहाँ पर चीटिंग के जो केसेस आ रहे हैं वो रोहतक हरियाणा में आ रहे हैं। तो जो केसेस आपको अभी तक एसएससी में देखने को मिल रहे थे तो वही किस्से अब आपको यहाँ पे भी AIRFORCE में भी सुनने को मिल रहे हैं। इसकी पुष्टि अभी नहीं हुई है और बहुत लोग बोल रहे हैं कि कैंसिल हो गया है और कैंसिल हो जाएगा तो ऐसा भी नहीं हुआ है, कैंसिल नहीं हुआ है। कैंसिल आगे होगा या फिर नहीं उसका मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन अभी पेपर कैंसिल नहीं हुआ है। तो ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ मेरा यही है कि जो इन लोगों का पेपर आगे है वो ये सोच के मत रखें कि अब पेपर कैंसिल हो गया तैयारी नहीं करेंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ है। आप अपनी तैयारी पे फोकस रखिए। अभी पेपर ऐसा सुनने में आ रहा है कि लीक हुआ है रोहतक हरियाणा में और चीटिंग के केसेस सुनने में आ रहे हैं, लेकिन अभी कोई ऐसा ऑफिशियल डिक्लेरेशन AIRFORCE की तरफ से नहीं हुआ है कि पेपर कैंसिल हो गया। बहुत लोग बोल रहे हैं ज़रूर कि पेपर कैंसिल हो गया या फिर हो जाएगा, हो जाएगा वो बात की बात है, लेकिन जिन लोगों का भी एग्ज़ाम लगा हुआ है वो अपने एग्ज़ाम पर फोकस रखें, ना कि इन सब चीज़ों पर। ये मैं नहीं कह रहा कि Paper Leaked नहीं हुआ है या फिर ये भी मैं पुष्टि नहीं कर रहा हूँ कि Paper Leaked ही हुआ है, क्योंकि ये ऐसा सुनने में आ रहा है और बहुत लोगों से सुनने में आया, इसी वजह से मैंने ये वीडियो बनाया है, क्योंकि सिर्फ एक दो लोगों ने नहीं बोला है। पिछली बार भी एक दो लोगों ने बोला था तो उस उस पे मैंने कुछ ज़्यादा गौर नहीं किया था, लेकिन इस बार कई लोगों ने बोला है जो कि एग्ज़ाम दे के आ रहे हैं या आज का, तो वो उन लोगों ने, कई लोगों ने मेरे को मैसेज किया है कि आज का जो पेपर है वो लीक हुआ है और उस पर एक कोई वीडियो बनाई है और कुछ उस पर बताइए कि क्या कुछ आगे कैंसिल होगा या फिर नहीं। तो देखिए कैंसिल होने के चांसेस तो बहुत कम है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि कैंसिल नहीं होगा, हो भी सकता है, लेकिन अभी आपको उस चीज़ का इंतज़ार करना पड़ेगा। वो तो ऑफिशियली AIRFORCE ही आपको इस चीज़ के बारे में बता सकता है अब उसके वेबसाइट पे। तो जब तक नहीं इसका डिक्लेरेशन हो रहा तब तक अपनी तैयारी पे फोकस रखिए और जिन लोगों का भी आगे पेपर है वो इस चीज़ों पर अभी ध्यान ना दें मेरे हिसाब से, ठीक है। और अगर जिन लोगों ने भी एग्ज़ाम और जिन जो क्वेश्चंस हैं, बहुत लोग अभी बोलेंगे क्वेश्चंस आज के बता दीजिए, तो क्वेश्चंस देखिए मेरे को कई क्वेश्चंस मिल गए हैं और जिन लोगों ने भी आज पेपर दिया है वो लोग इस चीज़ का डिक्लेरेशन कर सकते हैं कि आपको इसके बारे में क्या लगता है, Paper Leaked हुआ है या फिर नहीं हुआ है, ये भी बता सकते हैं। और साथ ही साथ आज के क्वेश्चंस भी इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। तो आप जिन लोगों ने आज का पेपर दिया तो ज़रूर इसके बारे में बताइएगा कि Paper Leaked पे आपको क्या लगता है, आपका क्या विचार है, क्या लीक हुआ है या फिर नहीं, ठीक है। और हो सकता है इस वीडियो को जितना शेयर कर सकते हैं कर दीजिएगा, ताकि इस पर और भी लोगों की राय मिल सके और इस पर और भी डिक्लेरेशन मैं दे सकूं कि Paper Leaked हुआ है या फिर नहीं, ठीक है। धन्यवाद।